फाइनली दोस्तों ये है 2023 की newly launch Honda Shine 100 CC E20 OBD2 sensor के साथ। इस बाइक में क्या क्या फीचर्स कंपनी ने दिए हैं, माइलेज और टॉप स्पीड कितनी है और बाइक की ऑन रोड कीमत क्या है, क्या ये बाइक प्लेटिना 100 TPS sport और HF deluxe से बढ़िया बाइक है। सबसे पहले कलर की बात करें तो इस कलर का नाम है ब्लैक विद गोल्ड और दूसरा जो बगल में खड़ा है उसका नाम है ब्लैक विद रेड। तो टोटल पाँच कलर में मिल जाती है, इसके अलावा तीन कलर और मिल जाते हैं। अगर आप इसकी पेट्रोल टंकी के ऊपर में देखेंगे तो यहाँ पर होंडा का स्टिकर लगा हुआ है, थ्री में नहीं है। और बाकी जो ग्राफिक्स हैं वो सिल्वर कलर, ग्रे कलर और गोल्डन कलर और थोड़े से येलो कलर के कॉम्बिनेशन के साथ यहाँ पर दिए गए हैं। बाइक का जो टैंक है वो आपको 9 लीटर का मिल जाता है। बाकी साइड पैनल के ऊपर में शाइन यहाँ पर आपको स्टिकर से लिखा हुआ है, जिसमें भी आपको गोल्डन कलर वाले ग्राफिक्स मिल जाते हैं। यहाँ पर छोटा सा जो है वो आपको क्रोम का पार्ट मिलेगा, फुल फाइबर बॉडी का सेटअप है, ESP की ब्रांडिंग मिल जाती है। बाकी इसके पेट्रोल टंकी के ऊपर में देखेंगे तो यहाँ पर E20 लिखा हुआ है। ये बाइक जो है वो E20 petrol से चलने वाली है। अब इसमें जो है वो कंपनी ने, जैसा कि आप जानते हैं कि 1 अप्रैल 2023 से सभी बाइक में आपको OBD2 sensor जो है वो साथ में आ रहे हैं। तो ये बाइक अब 80% पेट्रोल और 20% एथेनॉल को डालकर चलने वाली है। माइलेज की अगर हम बात करें तो 70 से 75 प्लस का ये बाइक आपको आसानी से माइलेज दे देगी ऑन हाईवे 40 से 50 की स्पीड में अगर आप उसको चलाते हैं तो। बाइक का जो टैंक है वो छोटा सा है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है। बाकी इसकी जो हैंडल बार आप देख रहे हैं ये ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में दी गई है और बाइक का जो मीटर है वो आपको वही CD 110 वाला ही मिल जाएगा। होंडा की ब्रांडिंग है। यहाँ पर आपको turn indicator, gear neutral indicator और यहाँ पर आपको फ्यूल गेज दिया गया है। यहाँ पर आपको हेडलाइट और साइड में आपको मिलता है बड़ा सा स्पीडोमीटर, वो भी एनालॉग में। बाइक में आपको इकोनॉमी जोन मिल जाता है। टॉप स्पीड की बात करें तो ये बाइक आपको 80 से पचासी की टॉप स्पीड निकाल कर दे देती है। ये जो मिरर है वो आपको वही एक्टिवा वाले दिए गए हैं, इसमें आपको पासिंग का बटन नहीं दिया गया है, सिर्फ यहाँ पर आपको अपर डिपर इंडिकेटर और हॉर्न का बटन दिया गया है। क्लच की अगर हम बात करें तो क्लच भी काफ़ी लाइट है दबाने में, यहाँ पर आपको बार एंड नहीं मिलेंगे। ये जो पार्ट आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको सेल्फ स्टार्ट मिलता है HF deluxe की तरह। सबसे पहले एग्जॉस्ट के साउंड को चेकआउट करें। ये है इंजन साउंड। तो शाइन 125 सीसी के मुकाबले इसका जो इंजन है वो थोड़ा सा हल्का है और बाकी यहाँ पर आपको 677 mm की लंबाई की सीट मिलती है। इसके अंदर की जो कुशन है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट तो हम नहीं कह सकते हैं। बाकी 785 mm की सीट हेड मिलती है। बाकी काउल के ऊपर भी आपको ग्राफिक्स की पट्टियां मिल जाती हैं। पीछे में आपको सिंगल पीस ग्रैब हैंडल मिलता है एल्यूमिनियम बॉडी का। जो टेल लाइट है वो भी आपको हेलोजन में मिलती है, नॉर्मल बल्ब के साथ। ऊपर में होंडा का स्टिकर, हेलोजन वाले थोड़े से फ्लेक्सिबल इंडिकेटर मिल जाते हैं और नीचे में रिफ्लेक्टर दिया गया। बाकी जो मड गार्ड है ये भी काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी का दिया गया दोस्तों।
सबसे पहले मैं इंजन को यहाँ से बंद कर देता हूँ। अभी हम इसके रियर पोर्शन की तरफ चलें तो पीछे में आपको नॉन एडजस्टेबल स्प्रिंग वाले हाइड्रोलिक सस्पेंशन का सेटअप मिलता है, जिसको एडजस्ट नहीं किया जा सकता है। तीन डबल जीरो सत्रह का यहाँ पर आपको सिर्फ ट्यूब वाला टायर मिलता है, इसमें ट्यूब डला हुआ है, ट्यूबलेस टायर ये नहीं है। पीछे में एक सौ दस एम एम की ड्रम ब्रेक आपको मिल जाएगी कॉम्बी ब्रेकिंग के साथ। और ये जो एग्जॉस्ट आप देख रहे हैं ये एस पी वन ट्वेंटी फाइव जैसा ही है डिजाइन के हिसाब से। इसके ऊपर में सिल्वर कलर का मफलर गार्ड है, एडजस्टेबल फुटपैक्स मिल जाते हैं बाइक में, किक और सेल्फ दोनों ही चीज़ें आपको साथ में मिलेंगी। इसमें होंडा की ब्रांडिंग है, यहाँ पर इंजन ऑयल का कैप, इंजन ऑयल फिल्टर दिया गया है। ये है ब्रेक पैड। एक सौ अड़सठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। ये जो कैटालिटिक कन्वर्टर है ये थोड़ा सा ओपन है, अगर इसके ऊपर में मेटल की प्लेट होती तो काफ़ी अच्छा रहता। सिंगल क्रेडल फ्रेम दिया है, ऑक्सीजन सेंसर यहाँ पर दिया गया है। इसमें 98.98 सीसी का air cooled four stroke B S six F I engine दिया है। ये इंजन 7.28 बी एच पी की पावर देता है और ये इंजन 8.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। बाइक का जो टॉर्क है वो स्प्लेंडर प्लस के बराबर है दोस्तों। बाकी इसके फ्रंट हेडलाइट की अगर हम बात करें तो अगर आप इसको सामने से देखेंगे तो सी डी एक सौ दस लगेगी और यहाँ पर आपको हेलोजन वाले टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं। ऊपर में जो वाइजर आप देख रहे हैं ये देखने में आगे से तो सी डी एक सौ दस है, लेकिन अगर आप इसको साइड से देखेंगे तो थोड़ी सी शाइन की याद दिलाएगा। साइड में भी आपको ग्राफिक्स मिल जाते हैं। बाइक में आपको मल्टी रिफ्लेक्टर हेलोजन हेडलाइट का सेटअप मिलता है। डायरेक्ट बैटरी से ऑन नहीं होती है, जब भी आप जो है वो इसके इंजन को ऑन करेंगे तभी इसकी जो हेडलाइट है वो ऑन हो जाती है। बाकी जो विजिबिलिटी है वो आपको काफ़ी बेहतरीन मिल जाएगी। इसके अगले वाले मडगार्ड के ऊपर में कोई भी कलर कोटिंग आपको नहीं मिलेगी, बिना कलर कोटिंग का मडगार्ड है, वो भी फाइबर बॉडी के साथ। साइड में रिफ्लेक्टर और फ्रंट में टेलीस्कोपिक टाइप के सस्पेंशन का सेटअप मिल जाता है। अगर बाइक के दूसरी साइड में देखेंगे तो यहाँ पर नट के ऊपर में जो है वो रबर का यूज़ किया गया है, जिससे जंग वगैरह ना लगे। फ्रंट में कॉम्बी ब्रेकिंग का सेटअप मिल जाता है, दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं। दो पचहत्तर सत्रह का यहाँ पर आपको ट्यूब वाला टायर मिलता है, ट्यूबलेस टायर आपको इस बाइक में देखने को नहीं मिलेंगे। इसी तरह की बेसिक चीज़ें आपको जो है वो एच एफ डीलक्स और टी वी एस स्पोर्ट और प्लेटिना हंड्रेड में दी जाती हैं। यहाँ पर आपको लेडी प्लेन के कंफर्ट और सेफ्टी के लिए ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड दिया गया है। बाकी जो चैन सेट कवर आप देख रहे हैं ये प्लास्टिक बॉडी का है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ठीक ठाक है। और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटपैक्स मिल जाते हैं, जिसमें मेटल और रबड़ का यूज किया गया है। यहाँ से आप टायर के प्रेशर को चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आप चेन में ऑयल वगैरह डाल सकते हैं। इसके गियर बॉक्स की बात करें तो बाइक में चार गियर मिल जाते हैं। जो चारों गियर है वो एडी से मतलब कि पीछे की तरफ डाले जाते हैं। और यहाँ पर side stand engine cut off sensor का फीचर्स दिया है। मैंने साइड स्टैंड को अभी डाउन कर दिया है।
बाइक जो है वो स्टार्ट तो हो जाएगी क्योंकि न्यूट्रल में है, लेकिन जैसे ही मैं क्लच को दबाऊंगा, गियर डालूंगा तो इंजन इसका तुरंत बंद हो जाएगा सेफ्टी फीचर्स के हिसाब से। अब इसके फाइनल वर्डिक्ट की अगर हम बात करें तो भाई टी वी एस स्पोर्ट और एच एफ डीलक्स बाइक से इसकी जो लंबाई चौड़ाई है वो मुझे काफ़ी ठीक ठाक लगी और इंजन भी इसका काफ़ी रिलायबल है। बाकी प्लेटिना जो है वो थोड़ी सी इसको टक्कर दे सकती है। अब हम प्राइस की बात करते हैं। शाइन सौ सीसी की एक्स शोरूम कीमत है चौंसठ हज़ार नौ सौ रुपये, ऑन रोड कीमत है seventy nine thousand six hundred rupees और ये है एक सौ पच्चीस सीसी में सबसे ज़्यादा सेल होने वाली bike. S P one twenty five C C का डिस्क ब्रेक ऑन रोड कीमत है एक लाख सात हज़ार रुपये। अगर आप इसका ड्रम ब्रेक लेते हैं तो ये ड्रम ब्रेक में आपको मिल जाती है एक लाख तीन हज़ार रुपये की। दोस्तों इस बाइक को आप खरीद सकते हैं Honda Cloud nine two wheeler showroom Madhyamgram Jessore road Kolkata में। नंबर आपको नीचे दिख रहा होगा, सिर्फ Kolkata वाले ही कॉल करें। अगर आप भी अपनी सिटी की ऑन रोड कीमत जानना चाहते हैं तो अपनी सिटी का नाम कमेंट बॉक्स में शेयर कर देना, मैं आपको रिप्लाई करके बता दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर और चैनल को।